एक मित्र ने प्रश्न पूछा है, ध्यान और एकाग्रता में क्या अंतर है, कृपा कर समझाइए। मित्रों, ध्यान और एकाग्रता का भेद अच्छे से समझ लिया तो आपको ध्यान लगने में बहुत आसानी हो जाएगी। इसलिए समझे इस बात को। एकाग्रता क्या है, ध्यान क्या है। एकाग्रता का अर्थ है किसी एक चीज़ पर आप संबंधित हो, वो एकाग्रता है। चीज़ कोई भी हो सकती है, चाहे वो संसार की कोई वस्तु हो, चाहे मन की कोई धारणा हो, चाहे कोई आस्था की बात हो, चाहे शरीर या मन हो, चाहे कोई मंत्र हो, कोई भी चीज़ हो, एक चीज़ हो, और उस एक चीज़ पर आप संबंधित हो, या तो उससे आप जुड़ रहे हो, या तो उसको उसे आप देख रहे हो, या तो उसे आप ऑब्जर्व कर रहे हो, या उसको आप महसूस कर रहे हो, इसको बोलते हैं वो एकाग्रता है। एक चीज़ होना चाहिए बस। मन की तो तीन स्थिति होते हैं, जैसे ओशो बताते थे। मन की एक चंचल स्थिति होती है। उस स्थिति में क्या होता है कि मन में बहुत सारे विचार आते हैं जाते हैं, एक आता है जाता है, दूसरे आता है जाते हैं। इसमें आप किसी एक विचार पे केंद्रित नहीं होते हो, विचार आते हैं जाते हैं, है ना, आप एकाग्र नहीं होते हो इसमें। ये मन, मन की चंचल स्थिति है। सामान्यतया हर एक आदमी इसी स्थिति में जीता है, उसको पता ही नहीं होता है कि क्या विचार आया, क्या गया, क्यों आया। ऐसे ही वो विचार घिरे रहता है, आते जाता रहता है। मन की दूसरी स्थिति है वो है एकाग्रता की। उसमें ये होगा, आप भीतर से जजमेंट करेंगे उन विचारों को और उनमें से कोई एक विचार को आप चॉइस करेंगे और उससे आप रिलेटेड हो जाओगे या उसको आप नोटिस करेंगे, तो एकाग्र मन की स्थिति हो गई। और तीसरी स्थिति होगी वो ध्यान की स्थिति होगी। उसमें आप न अनेक विचारों से संबंधित होंगे, न एक विचारों से संबंधित होंगे, आप विचारों की दुनिया से बाहर ही आ जाएंगे। तो ध्यान मन की स्थिति नहीं है, मन से बाहर आने की स्थिति है। तो इसीलिए हम ध्यान कर नहीं सकते, क्योंकि हम जो भी करेंगे वो मन से ही करेंगे और ध्यान मन से बाहर की बात है, इसलिए कोई भी ध्यान कर नहीं सकता। जो भी हम करते हैं वो करते हैं एकाग्रता। इससे आप समझ लें, आदमी एकाग्रता तक कर सकता है, वो ध्यान कर नहीं सकता। क्योंकि ध्यान का अर्थ है कि आप मन के, मन से आप बाहर ही आ गए।
जैसे ओशो एक उदाहरण देते थे, बहुत सारे डिब्बा रखा हुआ है, सौ डिब्बे हैं और एक बच्चा उस डिब्बे के ऊपर उछल रहा, कूद रहा है। एक डिब्बे से दूसरे डिब्बे पर जा रहा है, दूसरे से तीसरे पर जा रहा है। तो ये जो स्थिति है, ये चंचल मन की स्थिति है। और उस बच्चे ने उन सौ डिब्बों में से कोई एक डिब्बे को चॉइस कर लिया, उसने कह दिया कि ये सबसे अच्छा डिब्बा है, तो उसी डिब्बे के ऊपर जाकर वो खड़े हो गया। तो ये एकाग्र मन की स्थिति हुई और यहाँ तक वो बच्चा कर सकता है। और बच्चे ने वो डिब्बे को छोड़ दिया, वो नीचे आ गया, तो ये ध्यान, ध्यान की स्थिति है। तो इसमें वो डिब्बे के साथ कुछ नहीं कर रहा है, उसने डिब्बे को छोड़ ही दिया, असंबंधित ही हो गया। तो ऐसी स्थिति जो है वो ध्यान की स्थिति है। हम भी मन में बहुत सारे विचार चलते हैं, तो एक विचार से दूसरे विचार पे, दूसरे से तीसरे में हम कूदते रहते हैं। ये चंचल मन की स्थिति है। फिर उन विचारों में से कोई एक विचार को हम चॉइस करके उसी पे एकाग्र हो जाते हैं, जिसको हम ध्यान बोलते हैं, है ना। बहुत सारे अभ्यास है ध्यान के भी, किसी पे किसी चीज़ पर संबंधित होना है, किसी ध्यान की विधि में किसी चीज़ पर, बहुत सारे कोई मंत्र पे ध्यान करेंगे तो मंत्र पे आप ध्यान करते हो तो आप मंत्र का जो शब्द है तो एक ही शब्द पर आप केंद्रित रहते हो और, और सब शब्दों को आप छोड़ देते हो और डिब्बों को छोड़ के एक डिब्बे पे आप जैसे संबंधित हुए थे ऐसे ही एक मंत्र पर आप संबंधित हो जाते हो। इसलिए मंत्र एक शक्ति हो जाती है, एकाग्रता एक शक्ति हो जाती है ना। एकाग्रता मन में जो एकाग्रता की साधना करते हैं वो बाबा जी सन्यासी जो कुछ भी हो, आप देखेंगे उनके जीवन में कुछ चमक चमत्कार भी होता है, है ना। ऐसे भी दिखाई दे दिया कि कोई ज़मीन से थोड़ा ऊपर उठ जाता है हवा में, है ना। कोई बहुत दूर की बात जान लेता है, कोई किसी के भविष्य की बात जान लेता है, तो कुछ चमत्कार वो हो जाता है वहाँ से। क्यों होता है? क्योंकि एकाग्रता में क्या हो जाता है कि जो हमारी शक्ति बहुत शब्दों के पीछे चली जाती थी वो किसी एक ही शब्द पर आधारित होगी। जैसे सूरज की किरणें बहुत सारी जगह पर फैल रही है तो उतनी शक्ति उसमें नहीं होगी। आप उन किरणों को समेट के किसी एक जगह पर लेंस के माध्यम से लगा दो तो वहाँ आग लग जाएगी। तो ऐसे ही आप बहुत जगह पर देख रहे हो तो आपकी देखने की शक्ति के पास उतनी सामर्थ्य नहीं होगा, मगर आप देखने की शक्ति को इकट्ठा करके किसी एक आदमी के मुहार पर देख लो एकाग्र होकर बहुत देर तक, तो क्या हो जाएगा, आप उस आदमी के बारे में कुछ गहरी बात आप जान पाओगे, देखने की शक्ति आपकी बढ़ेगी, है ना। जैसे हम किसी एक दूर की कोई चीज़ को देखते हैं तो क्या करते हैं, आँख को उसी जगह पर गड़ा देते हैं और इधर उधर देखना बंद कर देते हैं। तो इससे क्या हो जाता है कि आँख की देखने की शक्ति जो है बढ़ जाती है। इसलिए ध्यान में ये चमत्कार की बात भी हो जाती है, इसलिए लोग इसमें लोभ के कारण भी पड़ जाते हैं। मगर एकाग्रता वास्तविक ध्यान नहीं है, ये बात समझनी है, है ना। आपने एकाग्रता को ही ध्यान समझ लिया तो आप जो असली ध्यान है उसको जन नहीं जान पाओगे और मन के एक ही स्थिति पर आप रहोगे। क्योंकि चाहे सौ विचारों पे आप संबंधित हो, चाहे एक विचारों पे संबंधित हो, आप संबंधित तो विचारों से ही हो रहे हो, है ना। तो आप विचारों से ही बंधे हो, तो इसलिए आप का ध्यान नहीं हुआ। ध्यान तो तब होगा आप जब सभी विचारों को छोड़ देंगे और बाहर आ जाएंगे और फ्री हो जाएंगे, वो ध्यान की स्थिति होगी। मगर वो ध्यान हम कर नहीं सकते। वो ध्यान करने के लिए पहले आपको एकाग्रता से किसी एक विचार, एक भाव, शरीर का कोई एक अंग व कोई एक मंत्र, एक श्रद्धा, किसी चीज़ पर आपको एकाग्रता करनी वो आवश्यक होगी, वो आपको सुगमता होगा, है ना। मगर बाद में आपको उसको भी छोड़ना पड़ेगा, तो ही आप ध्यान में आ पाओगे। छोड़ना तो पड़ेगा ही सभी विचारों को, मगर अचानक ही आप सभी विचारों को छोड़ नहीं पाओगे। इसलिए आपको कहे जाते हैं कि एक विचार पर आप टिको, पहले एक विचार को आप चॉइस करो, तो उसमें आपने और विचारों को तो छोड़ दिया, अब एक ही विचार बचा, तो एक विचार को छोड़ने में अब आसान होगा, सभी विचारों को एक साथ छोड़ना आसान नहीं होगा। तो इसलिए ध्यान के पहले आपको एकाग्रता का अभ्यास आवश्यक होगा, ये करना है, ये गलत नहीं है। मगर इसी को आप मानोगे कि यही ध्यान है, सदा से यही बात करना है, तो गलत हो जाता है। तो ध्यान करने में आप सबसे पहले किसी एक विचार पर केंद्रित हो सकते हो, जैसे कि ओम ये उच्चारण करते हैं ध्वनि का, है ना। तो जब आप ओम ऐसे उच्चारण करके बैठोगे तो आप एक ध्वनि पर एकाग्र हो जाओगे। आपका जो मन बहुत सारे विचारों के पीछे जाता था, है ना, उससे संबंधित हो जाता था, वो वहाँ से हट जाएगा और एक ही ध्वनि जो ओम आप कर रहे हैं तो उसी पर केंद्रित हो जाएगा। तो आप आधे घंटे तक ओम उच्चारण करते रहो, करते रहो और विचारों से संबंधित होना छोड़ दो। आप केवल उस साउंड ओम की जो ध्वनि है आपके भीतर से आ रही है उसी पे आप एकाग्र करो।
है ना, उसी को आप एकाग्र करो। आधे घंटे तक आप ऐसा करते रहो, करते रहो, और फिर बाद में आप उस ओम को भी छोड़ दो, उच्चारण करना भी छोड़ दो, भीतर से ओम के बारे में सोचना भी छोड़ दो, तो फिर आपको ध्यान का अनुभव होगा, है ना। तो ये सुगमता देती है। तो ऐसे ये विचारों के प्रति साक्षी होने का जो साधना होता है, जैसे कि उसमें ये कहते हैं कि आंख बंद कर लो और क्या विचार उठ रहा है उन विचारों के प्रति सचेत हो जाओ, उनको देखो। तो इसमें भी एकाग्रता ही होगा, क्योंकि आपको ये कहा गया कि कौन सा विचार चल रहा है उस पर ध्यान दो। तो आपको एक विचार पर आपको एकाग्र करना होगा। वो विचार क्या होगा कि ध्यान, ध्यान देना है, बस क्या विचार आया उसको ध्यान देना है, तो एकाग्रता हो गया, है ना। जैसे आँख से आपको बोला गया कि क्या आँख से दृश्य दिखाई दे दिया, वो आप ध्यान करो। आँख से घर दिखाई दे दिया, पेड़ दिखाई दिया, आकाश दिखाई दे, क्या क्या दिखाई दिया आपको, उसको आप देखो, ये आपको कहा, तो आपको एकाग्र होना पड़ेगा चीज़ों में, है ना। तो मन में भी क्या क्या विचार चल रहा है आप देखो, ऐसा कहा, तो आपको नोटिस करना होगा ना विचारों को। ये विचार आया, फिर ये विचार आया, फिर कोई नहीं विचार आया, तो आपको आपके भीतर एक विचार लगातार ही आता रहेगा, वो देखने के विचार होगा। देखना है, विचारों को देखना है, ये भी एक विचार है, है ना। विचारों को देखना है, ये भी एक विचार है। तो इस प्रैक्टिस में आप पहले विचारों को देखो, है ना, विचारों क्या आ रहा है आप सचेत पूर्वक देखते रहो, देखते रहो, देखते रहो। तो क्या होगा, सभी विचार आपके विदा हो जाएंगे, एक विचार रहेगा। क्या विचार बचेगा, देखना है, ये विचार रहेगा। और फिर बाद में उस विचार को भी आप छोड़ दो, तो फिर आप नीचे आ जाओगे, तो आपको ध्यान लग जाएगा, है ना। तो विचार की ये तीन स्थिति होती है, चंचल मन की स्थिति, एकाग्र मन की स्थिति और ध्यान की स्थिति। ध्यान की स्थिति वास्तव में मन की स्थिति है नहीं। जहाँ तक आपको कोई भी चीज़ छू रही है वहाँ तक आप एकाग्र ही हो, ध्यान नहीं है। जहाँ तक आपको शरीर का अनुभव हो रहा है या विचार आपको प्रभावित कर रहे हैं या किसी न किसी विषय पर, भाव पर आप जुड़े ही रहे हो, वहाँ तक आपको ध्यान नहीं होगा, क्योंकि वहाँ तक तो वो विचार का ही जगत है, वो एक विचार का जगत है।
है ना। चंचल मन की स्थिति बहुत, जैसे आप ध्यान में आप बैठोगे तो आंख बंद करके बैठोगे तो आपको एकाग्र होना ही पड़ेगा, क्योंकि आंख तो बंद हो गई, आंख खुली हुई होती तो इधर उधर आप देखते, तो इधर उधर जो आपकी देखने वाली शक्ति है आंख बंद के कारण वो तो भीतर देखने लगेगी। तो आंख बंद करना एक एकाग्र होना ही है। तो उसके बाद भीतर के भीतर के अनकॉन्शियस माइंड के जो विचार है वो चलने लगेंगे, तो फिर आप उसमें खो जाओगे। अब भीतर आपको फिर ये कह दें कि आप विचारों के खोना नहीं है, जो विचार आया उसके पीछे भी नहीं जाना है, उसको दबाना भी नहीं है, बस उसको देखना है, ऐसा कहा तो फिर आप भीतर देखने में लगोगे तो भीतर की भी जो शक्ति बहुत विचारों के पीछे जाती थी वो भी इकट्ठी हो जाएगी। तो भीतर आपके पास कुछ क्षमता बढ़ेगी देखने की और आप विचारों से मुक्त हो पाओगे। मगर फिर भी एक विचार आपको बांध के ही रहेगा, वो देखना है, विचारों को देखना है, साक्षी में रहना है। तो ये एक केंद्रीय विचार, वो एक विचार वो आपको भीतर रहेगा ही, एकाग्र यही है। तो आपको फिर इसको भी छोड़ देना है, है ना। तो इसको छोड़ने की कला जो है वही ध्यान है। इसको छोड़ोगे तो ध्यान अपने आप ही होगा, क्योंकि विचारों को छोड़ के जो बचेगा वही तो ध्यान है ना। ध्यान कोई अलग चीज़ है नहीं, आप उसको प्राप्त नहीं कर सकते। आप विचारों में खोए हो या विचारों में आप एकाग्र हो, दो स्थिति, या खोए हो या एकाग्र हो। खोने का मतलब ये कि आपको पता नहीं कि क्या विचार चल रहा है, आया गया आपको पता ही नहीं हुआ, आपके ऊपर से आया गया, ये खोने की बात है। और दूसरी बात है एकाग्र होने की, आपको पता है कि क्या विचार आया, मगर फिर भी आप भीतर प्रैक्टिस कर ही रहे, विचारों से संबंधित ही हो रहे, तो ये एकाग्र की स्थिति हुई। तो तीसरी स्थिति में आप क्या करोगे, सभी विचारों को आप छोड़ दोगे। तो सभी विचारों को छोड़ने का अर्थ क्या होगा, वही ध्यान का अर्थ है, है ना। तो ध्यान एक सरल सी बात है, एकाग्रता थोड़ी जटिल बात है। एकाग्रता में आपको बहुत प्रयास करना होगा, जो आपका मन इधर उधर भटका है उसको एक ही जगह पर आपको लाना होगा, इसमें मुश्किलें होगी, है ना। तो ध्यान में तो किसी एक जगह पर लाना नहीं है, है ना। अगर किसी एक जगह पर लाना है तो ये बात कठिन हो जाती है, मगर आपको छोड़ ही देना है, बस असंबंधित हो जाना है विचारों से, अनेक विचार से भी, एक विचार से भी। तो इसीलिए एकाग्रता का जो अभ्यास है वो आवश्यक भी है और वो बाधा भी है, दोनों बात है। इसीलिए गीता में कृष्ण कहते हैं ना, मन ही बंधन का भी कारण है, मुक्ति का भी कारण है, है ना। यही मन, यही विचार हमको बंधन में भी ले जाता, अगर इसको छोड़ दिया तो ये मुक्ति का भी कारण हो जाता। तो बंधन से मुक्ति तक आना है तो विचार को सही तरीके से उपयोग करने की कला सीखना है। इसमें गलत आपको बचना होगा। इसमें कहीं आप एकाग्रता को ही ध्यान न मान के बैठो। बहुत सारे साधक जो है एकाग्रता को ही ध्यान मान के बैठे तो वो चूक ही गए, ध्यान उनको कभी लग नहीं सकता। जैसे कोई शिव जी का भक्त है तो वो मन में शिव जी का ध्यान करेगा, है ना। वो बहुत सारे विचारों को छोड़ के एक ही विचार, शिव जी का विचार, तो उसी में वो रहेगा, उसी को वो नोटिस करते रहेगा। और भीतर शिव जी का मूर्ति है ना, शिव जी का मूर्ति, उसका चेहरा, उसका शरीर, तो उसको वो सोचता रहेगा, तो उसी पर एकाग्र होता रहेगा। तो एकाग्रता के पास इतनी शक्ति होती है कि आप, जैसे मैंने कहा ना कि सूरज की किरणों को इकट्ठी कर दो तो आग लग जाएगी, तो ऐसे ही आप विचारों को इकट्ठा कर दो एक शिव जी की मूर्ति पर, तो बाद में ऐसा हो सकता है कि आपको भीतर शिव जी का दर्शन ही हो जाए, है ना। आपको शिव जी का प्रत्यक्ष दर्शन हो सकता है, मगर ये झूठ है, ये होता नहीं। ये मन की क्षमता है। मन आपको अगर इस तरह एक ही जगह पर आपने इसको टिका दिया तो वो क्रिएट कर देगा वो चित्र, जैसे स्वप्न में क्रिएट कर देता है ना, होता नहीं है फिर भी होता तो है। ऐसे ही ध्यान में शिव जी का दर्शन आपको हो सकता है। और जिसको शिव जी का दर्शन हो गया तो वो मान लेगा, हाँ भाई मुझे तो शिव जी का दर्शन हो गया, मैं तो ध्यानी हूँ, ध्यान ऐसे करना है तो शिव जी का दर्शन हो जाएगा, तो वहीं पर वो रुक जाएगा और असली ध्यान क्या है वो छूट जाएगा, है ना। ऐसे ही साक्षी की साधना व निर-, निर्विचार की साधना करने वाले के पास भी ऐसे ही समस्या होगी। निर्विचार की जो साधना करते हैं वो ये मानते हैं कि भगवान की कोई मूर्ति नहीं होती, जैसे कृष्ण, राम, शिव, ऐसे कोई मूर्ति नहीं होती। तो जब वो आंख बंद करेंगे वो मूर्ति को तो वो एकाग्र नहीं करेंगे, मूर्ति को तो, मूर्ति को तो वो भीतर नहीं गड़ाएंगे, मगर फिर वो विचार को गड़ाएंगे। वो ये कहेंगे कि शून्य होता है, वो शून्य, वो शून्य का विचार पे वो एकाग्र होंगे, है ना। शून्य का वास्तविक शून्य और शून्य का विचार फर्क बात है। आपको वास्तविक शून्य का अनुभव तो हुआ नहीं, वो तो सभी विचारों को छोड़ेंगे, बाहर ही आ जाएंगे, तो जो बचेगा वो शून्य होगा। मगर आप मन में जो शून्य का विचार कर रहे हो वो विचार भी आपको सुनने का एक क्रिएशन कर देगा, आपको भीतर सुनने का अनुभव होने लगेगा, वो विचार क्रिएट कर देगा आप। तो आप भूल में पड़ जाओगे, आप उसी को कह देंगे कि यहाँ मुझे ध्यान हो गया भाई, ये सुनने है, है ना। तो ऐसे एकाग्रता की साधना हमको रोक सकती है, हमको इल्यूजन में ले जा सकती है। हम उसी को ध्यान कहते हैं और वही ध्यान हम करते रहेंगे। इसलिए मित्रों, जो आप साधना करते हो तो इसमें बहुत सजग और सचेत होना चाहिए, और ध्यान क्या है क्या नहीं है इस पर बहुत गहन रूप से समझना चाहिए, है ना। और एकाग्रता क्या है और एकाग्रता का हम कैसे उपयोग कर सकते हैं, उसका उपयोग करना है। एकाग्रता से कुछ मिलेगा नहीं, हम ध्यान तो कर नहीं सकते, जैसे मैंने बताया ना, हम ध्यान कर नहीं सकते, हम एकाग्रता कर सकते हैं। तो हम एकाग्रता का अभ्यास तो करेंगे, मगर बाद में हम एकाग्रता को भी छोड़ेंगे। पहले हमने, पहले चरण में हमने बहुत विचारों को छोड़ा, एक विचार को पकड़ा, उसके बाद हम एक विचार को भी छोड़ेंगे, कुछ नहीं पकड़ेंगे, तो जो बचेगा वो ध्यान होगा। तो एकाग्रता आपको सहयोगी होगी। तो मैंने कहा जैसे ओम का प्रयोग आप कर सकते हैं, कोई एक विचार का आप ध्यान करके रह सकते हैं, आप प्रवचन को लगा के उसको ध्यान से सुन सकते हैं, ये भी एक एकाग्रता है। जैसे आप मेरी, मेरी प्रवचन आप सुन रहे हो तो क्या हो रहा है, एकाग्रता तो हो रहा है ना। आप बहुत सारी चीज़ों को सुनने को छोड़ के एक ही चीज़ को सुन रहे हैं, है ना, तो एकाग्रता है। मगर फिर मैं आगे इसमें क्या करना है कि सुनना भी छोड़ देना है आप, है ना। ऐसे विचार में भी आंख बंद करके विचारों को आप देख रहे हैं, तो आप देखने, विचारों को देखने वाले जो विचार है वो देखना, देखना है, वो विचार पे आप एकाग्र कर रहे हो, मगर देखने वाली बातों को भी छोड़ देना है। तो आप फिर ने सभी विचारों को आपने छोड़ दिया, सभी विचारों को आपने, आपको छोड़ना है तभी ध्यान होगा। मगर प्रारंभ में शुरू में से ही आप छोड़ नहीं पाएंगे, तो एकाग्र की विधि आपको मदद कर सकती है। और इसमें एकाग्रता के लिए बहुत सारे ध्यान की विधियाँ हैं। मंत्र जाप भी ऐसी ही एक विधि है, है ना। आपको कोई एक मंत्र लगातार कहना है, जैसे राम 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 कहते हैं ना, मगर लोग इतने मूढ़ है वो जीवन भर राम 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 कहते ही रहते हैं। वो तो एक उपाय था, बहुत सारे शब्दों से मुक्त होने के लिए आपने किसी एक शब्द को पर एकाग्र होना है ताकि अन्य शब्द छूट जाए। तो इसीलिए आपको राम कहना है, और राम ही कहना आवश्यक है नहीं, आप कोका कोला कोका कोला भी कह सकते हैं, जैसे कृष्णमूर्ति बताते थे, ओशो बताते थे। शब्द आपने कौन सा उच्चारण किया कुछ मतलब है नहीं, आप कुछ भी कह सकते हो। आप पेड़ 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 भी कह सकते हो। आप पेड़ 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 कहते रहो आधे घंटे तक, तो पेड़ से भिन्न जितने भी चीज़ें हैं, शब्द हैं, उनसे आपने नाता तोड़ दिया, तो आप एकाग्र हो गए। और फिर बाद में उस पेड़ को भी आप छोड़ दो, तो फिर जो बचेगा वो ध्यान होगा। जैसे ओम की ध्वनि हो गई है ना। तो आप साक्षी की ध्यान जो करते हैं, मन में विचारों को ऑब्जर्वेशन करने वाली विधियां जो आप करते हैं, या सांस पर ध्यान देना, ये भी एकाग्रता है। आपको कहते हैं, जैसे बुद्ध कहते हैं विपश्यना ध्यान होता है, और ओशो भी कहते हैं, बहुत सारे संतों ने ध्यान के लिए सांसों को देखना उसको एक बहुत बड़ी विधि बताई, सभी ने बताया सांसों पर ध्यान देना। तो सांसों पर ध्यान देना देने से क्या होगा? सांस भीतर आ रही, बाहर जा रही। जब आप उस सांसों को नोटिस करेंगे कि भीतर आ रही, बाहर बाहर आ रही, तो क्या होगा, आप एकाग्र हो जाओगे एक ही बात पर, और बात से आप भूल जाओगे, है ना। आप लौट के आओगे और सांस पर ही आप ध्यान दोगे, तो एकाग्रता हो गया। मगर ऐसे ही करते रहना नहीं है। बहुत सारे मूड है जो पचास साठ साल तक ऐसे ही सांसों पर ध्यान ही रहते, लगा रहते हैं, ऐसा नहीं है, है ना। ये तो आधा घंटे के लिए कुछ प्रैक्टिस है, आधे घंटे तक आप सांस को देखते रहो, उसके बाद सांस को देखना भी आप छोड़ दो, है ना। पहले सभी चीज़ छोड़ने के लिए सांस पर ध्यान लगाया था, और फिर ध्यान पे ध्यान लगाने के लिए सांसों को भी छोड़ना होगा। तो प्राणायाम की विधियाँ, जो भी विधियाँ हैं, ये सब एकाग्रता की विधियाँ हैं, मगर आपको सचेत होना चाहिए। मित्रों, आप सचेतता पूर्वक ध्यान में प्रवेश करने के लिए कुछ मेरे पास गाइडेड मेडिटेशन है, वो मेडिटेशन की वीडियो आप प्राप्त करने के लिए आप मुझे बात करें, उसका नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ।